हेलो गाइस, तो कैसे हो, क्या चल रहा है? तो आपका मेरे चैनल में स्वागत है। तो आज के वीडियो में हम रिव्यू करने वाले 2021 की Tamil language romantic comedy film Parris Jeyaraj का, जिसको हिंदी डब वर्जन में सेम नाम से डब किया गया है। फिल्म को लिखा और डायरेक्ट किया हुआ है जॉनसन के ने। फिल्म के लीड रोल में देखने को मिलेंगे santhanam और anaika soti. कहानी की बात कर ले तो फिल्म की कहानी स्टार्ट होती है जयराज, जिसका रोल प्ले कर रहे santhanam, जो एक स्मॉल टाइम गाना सिंगर है, जिसका हार्ट ब्रेक हुआ है, जिसकी वजह से कुछ ज्यादा ही ड्रिंक करना स्टार्ट कर देता है। और उसके बाद वो एक इवेंट के दौरान किसी कॉलेज में उसी कॉलेज की एक लड़की जिसका नाम है दिव्या, उससे वो मिलता है। दिव्या का रोल प्ले कर रही है anaika soti और जयराज को दिव्या से प्यार हो जाता है। और जब वो दिव्या से मिलता है उसी समय के दौरान दिव्या का भी लव फेलर हुआ होता है और उसके बाद दिव्या भी उसके लिए फील करना स्टार्ट कर देती है। लेकिन इस कहानी में, इस रिलेशनशिप में वो दोनों जानते कि उन दोनों के लव के बीच में उनकी फैमिली और उनके पेरेंट्स बीच में आने वाले, खास करके उनके फादर्स। एक तरफ जयराज के फादर प्रकाश राज, जिसका रोल प्ले करे पृथ्वीराज, दूसरी तरफ दिव्या की फैमिली। उन दोनों को सेपरेट करने के लिए दोनों फैमिली काफी हद तक कोशिशें करती है। दूसरी तरफ दिव्या का एक्स बॉयफ्रेंड वो भी उसकी लाइफ में वापस आ जाता है, उसे अपोलॉजी करता है कि वो उसकी लाइफ में वापस आ जाए। तो अब फिल्म में, कहानी में जयराज और दिव्या किस तरह से एक दूसरे से मिलते, फैमिली को किस तरह से मनाते, और इन्हीं सभी सवालों में इस फिल्म की कहानी बनाई गई है। फिल्म के राइटर डायरेक्टर यानी कि जॉनसन के, जिन्होंने फिल्म की कहानी तो रूटीन लिखी हुई है, जो प्लॉट था, जिस तरह से इस कहानी को इस्टेब्लिश किया हुआ है, वो सभी चीज़ें रूटीन है, लेकिन उनका स्क्रीन प्ले बढ़िया नज़र आ रहा था। वो थोड़ा एंगेजिंग मैनर में नज़र आता है। जिस तरह से उन्होंने जो कॉमेडी ट्रैक हमारे सामने पेश किया हुआ है वो भी बढ़िया है। हालांकि उन्होंने फिल्म के फर्स्ट हाफ में जिस तरह से कैरेक्टर को कैरेक्टराइजेशन करने में, स्टोरी को इस्टेब्लिश करने में जो टाइम लिया हुआ है वो थोड़ा ज़्यादा हो जाता है। फिल्म के फर्स्ट हाफ में जो कॉमेडी सीक्वेंस देखने को मिलते हैं वो भी उतने बेहतरीन तरीके से हमें हंसाने में कामयाब नहीं रहते। फिल्म में जो वन लाइनर सुनने को मिलते उसे फोर्सफुली ऐड किया हो ऐसा नजर आ रहा था। इसके अलावा सिनेमेटोग्राफी की बात करें तो डिसेंट है। बैकग्राउंड म्यूजिक और सॉन्ग्स की बात करें तो वो फिल्म को एक नया चेंज देने की कोशिश करते हैं। साथ ही में फिल्म का जो लेटर हाफ है, सेकंड हाफ, वहाँ पे जो ह्यूमर पोर्शन देखने को मिलता है वो फिल्म के लिए मेन काम कर जाता है। डायरेक्टर ने वहाँ पे सभी चीज़ों को अच्छी तरह से इस्टेब्लिश किया हुआ है। जो कॉमेडी सीक्वेंस है वो हमारे सामने काफ़ी इफेक्टिव वे में कॉमेडी क्रिएट करते हुए नजर आते हैं। साथ ही में जो santhanam की परफॉर्मेंस देखने को मिलती है, उसी के साथ जो पृथ्वीराज का कैरेक्टर लिखा हुआ है, कंफ्यूजन फादर वाला किरदार, उसको बढ़िया तरीके से लिखा हुआ था। वो चीज़ फिल्म के लिए एक और पॉजिटिव पॉइंट या पॉजिटिव एस्पेक्ट में शामिल हो जाती है। और साथ ही में जिस तरह से फिल्म में हीरो हीरोइन के बीच में जो ट्रैक दिखाया हुआ है वो हमें कुछ नया ऑफर करता हुआ नजर नहीं आता है। इसके अलावा Motta Rajendran और टाइगर थंगादुराई, इन दोनों को लेकर जितने भी फनी सीक्वेंस क्रिएट किए हुए, जो फनी पार्ट्स देखने को मिलते हैं, वो ज़रूर आपको हंसाने में कामयाब रहेंगे। तो मैं 2021 की Tamil language romantic comedy film Parris Jeyaraj को 5.5 आउट ऑफ 10 की रेटिंग देता हूं। तो कुल मिला के बात करें फिल्म की कहानी, जिस तरह से जो कॉन्फ्लिक्ट पॉइंट रखा हुआ है, जो कन्फ्यूजन फैमिली के बीच में क्रिएट किया हुआ है, कंफ्यूज फादर वाला किरदार है, वो सभी चीज़ें रूटीन है। लेकिन उसको जिस तरह से नरेट किया हुआ है, खास करके फिल्म के सेकंड हाफ में, वो ह्यूमर पोर्शन फिल्म को देखने लायक बनाता है। साथ ही में santhanam और पृथ्वीराज की परफॉर्मेंस फिल्म पे चार चांद लगा देती है। तो ओवरऑल बात करें तो इस फिल्म को आप टाइम पास के तौर पे ज़रूर देख सकते हो। इस फिल्म के साथ अच्छा खासा टाइम पास हो जाएगा। तो बस गाइस आज के रिव्यू में इतना ही था। आई होप आपको रिव्यू पसंद आया होगा। अगर रिव्यू पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और अगर आप इसके अलावा और कोई फिल्म का रिव्यू चाहते हो तो हमें comment करके ज़रूर बताइएगा। तो और भी ऐसे नए साउथ इंडियन मूवीज़ के हिंदी रिव्यू के लिए, अपकमिंग साउथ इंडियन मूवीज़ की न्यूज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you.